ब्रेक मद आगरवाद करिये तो PSI सरकर देविंद्रसी राठोड ने प्रत्निये सरकार पासे CBI तपास ने अने न्यायनी मांग साथे लगावी गुआर चार महिना अगाव बेहजार सोल सत्तर नी ब्यचना PSI तेमज गोल्ड मेडालिस्ट देविंद्रसी राठोडे एकत्रस्मी डिसेंबर नारो चांदलोडिया खाते आवेला पोताना घरमा रिवोल्ड वर्थी आपगात करिली दो अतो आप गात पहला तेमने सुसाइड नोट लख्याती सुसाइड नोट मो लख्वामा आवेतु के डिवाएस्पी ना त्रास्ना करणे ते आवु पगलु भरी रया छे तपास दर्म्यान चोंकार नारा तत्थ्यो बहार आवेता अने तेमने मुकेल सुसाइड नोट मो कराई एकडमिक हाते डिवाएस्पी जारा आपवामा आवता सारीरिक औने मानसिक रास्नों उडलेक करवामा आवे हतो। परन्तु चार चार मैना विति गया हवसता आ केस माटे आगननी तपासना नामे भिंडू तेमच काचबानी गतिये कार्यवाही साबित थती होय। परन्तु चार मैने अब तक मेरे लिए या मेरी तीन साल की बेटी के लिए अभी तक कुछ भी जो मुआपजा देना चाहिए वो भी नहीं दिया है। और नाहीं हमको अभी तक कोई जस्टिस मिला है। अभी तक एनफी पटेश को चार महीने हो गया है। उसको इसको इस नाहीं प्लिस दिपार्टमेंट की तरफ से ये बताया जा रहा है कि इन्वेस्टिकेशन कहां तक पहुंची है। उसको पकड़ने के लिए उन्होंने कौन से कौन से कदम उठाएं। उसके बारे में हमें कोई भी जानकारी नहीं दी जारी है। मुझे मेरे पती के बिहाफ में एक जॉब देना चाहिए है सरकारी वो भी नहीं दी गई है। मेरे ससूर है वो रेटायर्ड इंसान है। मेरे हस्बेंड ही एक कमाने वाले इंसान थे। जो अब नहीं है इस दुनिया में उसकी वज़े से हमें बहुत ही बहुत ही तंगी हो रही है। मैं और्गनाइज़शन फॉर हीूमन राइट्स वेलपर से हाँ जोड़के विंटी कर रही हूँ कि मेरा जो ये केस है वो CBI को सौपा जाए। जिससे मेरी ये तपास है उसको कुछ कुछ दिसा मिले। मेरे पती ने मढ़ने से पहले इस सुसाइट नोट लिखी थी। उसमें नोट में क्लियरली एंपी पटेल ने जो जो उनके संग तरास किया है। जो जो उनको टॉर्चरिंग किया है, फिजिकली या मैंटली उसके बारे में पूरा लिखा हुआ है, तो भी तंत्र या फुलिस के डिपार्टमेंट की तरह से अभी तक उसको हिरासत में नहीं लिया गया है। वो आज की डेट में भी ऑन ड्यूटी ही है, तो मैं क्या समझू इसके लिए, मुझे इतना मतलब मैं हो गई हो दिमाग वैसा हो गया है, कि अगर मेरी घर में फाइनाशली इतनी मतलब तंगी आ गई है, कि मैं खुद भी सुसाइट कर लूँगे, अगर मुझे नयाई नही मिला तो मेरी तीन साल की बच्ची है, उसको लेके मैं भी मेरा सुसाइट करने का मैंने भी इसना डिसिजन ले दिया, अगर मुझे नयाई नहीं मिला तो ZSTV Bureau Report अमदावाद